अगर आपके लिए अगर आपके लिए साइन ए साइन तो यह किसको डिरेक्ट आपको एक्कल कर देना है 1 अपउन 4 साइन 3 ए इसी तरीके से आपको सेकिंद कॉसे कॉस 2 ए कॉस 4 ए अगर कॉस 2 ए-कॉस 4 एक की फॉरम में है कोई भी question तो आपको direct इसमें 1y4 cos 3a कर देना है ठीक है इससे आपका question बहुत आसानी से solve हो जाएगा number third अगर आपके लिए इसी तरीके से 10a 10 2a 10 4a है तो ये हमारा 10 3a को लोगा तो ये हमारा 10 3a को लो जाएगा अब जैसे कि मैं आपको लिए question कराता हूँ अब ये formula बता है ये कैसे apply कर रहा है वो भी आपको बता रहा है एक आपको questions लेना है मान लेजिएगा ये cos 20 degree cos 40 degree है and cos 80 degree है आप देखरो ये cos a ये आपका a हो गया 20 and 40 के लिए आप 2 into a करके लिख सकते है इसके लिए आप आप ये आपका 4 into a हो जाएगा यानि कि a की value आपकी ये क्या चाहा है 20 है यानि कि ये 20 है ये 2 into 20 यानि कि ये 4 into 20 degree तो आपका देखरा है ये a 2 a 4 e की form में है तो आप इसमें किसके equal कर देंगे ये direct आपको कर देना है 1 y 4 लगा देना है and cos 3 into a a क्या है आपका 20 degree है ये कि ये कितनी आसानी से solve हो गया अब 1 y 4 cos 3 to 6 यानि कि cos 60 degree हो गया अब आप जानते हैं cos 60 degree की value क्या होती है पताओ प्यारे बच्चों जल्दी जल्दी बताओ क्या होती है 1 upon 2 होता है यानि कि 1 4 2 जाए तो देखा कितना आसानी से solve हो गया इस method से ठीक है और और भी matrix बताने का रहा हूं देखिएगा अगर आपके पास cos theta plus sin theta upon में cos theta minus sin theta है तो आपको इसमें क्या करना है डाइरेक्ट आपके लिए 10 45 degree plus theta कर देना है अगर आपके पास देखिएगा प्यारे बच्चों cos theta minus sin theta upon में अगर cos theta plus sin theta अगर आपको दिखता है तो तुरंत आपके लिए 10 45 degree minus के theta है डाइरेक्ट करना है इस method से डाइरेक्ट कुस्चन सॉल्व हो जाएगा कुछ भी सॉल्वनी करना है अगर इस form में आपको दिख रहा है तो तुरंत आपके लिए यह लिख देना है ठीक है अब बढ़ते हैं आगे अगर आपसे कोई कहता है अगर आपके पास कोई भी question अगर m sin theta plus minus n cos theta अगर इसकी form में अगर आपके पास question आए और बोले कि find करो maximum value अगर वो आपसे maximum value find करने को बोले तो आपको कैसा method लगाना है shortcut method वो आपका क्या है तो आपको maximum value निकालने के लिए आपको under root में m square plus n square कर देना है अगर आप इसी पर मैं एक question करा रहा हूं देखीगा यह कैसे आप apply करेंगे टिक बुद्धे को यह जैसे कि अगर आपको पास 4 sin theta plus 5 cos theta है अब वो बोलना है कि find करो maximum value find करना है अगर आपको maximum value maximum value ठीक है हिंदी में इसे महतम माल बोला जाता है ठीक है तो कैसे करके निकालेंगे आप आप जानते हैं देख रहे हो आप इससे compare कर लो m की जगार पर m की value आपकी क्या हो गई 4 हो गई और n की value क्या हो गई 5 तो क्या करना है under root m square यानि की 4 का square plus 5 का whole square यानि की 4 का square 16 plus 5 का square 25 तो कितना हो गया यह 5 6 11 1 3 यानि की 4 root मे 41 तो 41 इसका क्या हो गया maximum value हो गई अगर आप से minimum value को find करने को बोला जाए क्या अगर बोला जाए find minimum value find minimum value तो minimum value को find करने के क्या है क्या टेखना है आप बस minus लगा देना है अंडर root में m square plus n square कर देना है तो आपकी इससे minimum value निकल लाईगी हिंदी में इसका क्या नाम है हिंदी का इसका नाम जाए हो noon thumb to man बोलते हैं से sin theta plus cos theta is equal to अगर k होता है question में अगर k हो then आपके लिए अगर पूछा जाए कि sin theta minus k cos theta is equal to k होगा तो तुरंट आपको 2 minus k k square कर देना है sin theta plus cos theta is equal to k है then sin theta minus cos theta is equal to root 2 minus k k square हो जाएगा प्यारे बच्चों आप इसे ध्यान से trick को समझ लीजीगा बहुत आसान है यह ठीक है अगर आपके लिए दूसरा बहुत ही important आ रहा है कुछ देखीगा कुछ tricks देखीगा है यहाँ पे number one क्या है देखीगा number one क्या formula आने वाला है देखीगा बहुत ही भेतरी माला है sin theta plus cos theta is equal to अगर 2 है then अगर आपके लिए find करने को बोला जाए क्या देखो sin की power n theta plus cos theta की power n theta तो बताओ प्यारी मैच्चो इसके आगी क्या हैगा आपको कुछ नहीं करना है जो sin theta plus cos theta is equal to 2 है तो यहाँ पे भी आपका 2 हो जाएगा ठीक है number two इसी तरीके से अगर cos theta plus sec theta is equal to अगर 2 हो then आपको cos की power n theta plus sec की power n theta is equal to 1 कर देना है कुछ नहीं करना है प्यारी मैच्चो देख लीजिएगा कितना आसान ट्रिक है यह अगर 10 की power अगर 10 theta plus cos theta is equal to 2 है then अब आपके लिए निकालना है 10 n theta plus cos n theta तब भी आपका क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा अगर 10 theta plus cos theta is equal to 2 है then 10 की power n theta plus cos की power n theta भी आपका 2 हो जाएगा अगर मैं आपके लिए इस तरीके से बहुत सारी question को आप solve कर सकते हो इस trick से ठीक है अब आपके लिए जैसे कि कोई question अगर आपके बोला जाएगा अगर यह question भी करा रहा हूँ अगर बोला जाता है कि sac theta plus cos theta is equal to अगर 2 दिया हुआ है अब आपसे find करना है कि sac की power 6 theta plus cos की power 16 theta is equal to क्या हैगा देखो प्यारे बैचों अभी अभी मैंने बता है आपको directly बता दिया है अगर sac theta plus cos theta is equal to 2 है अगर यही formula भी trick अपलाई की थी हम लोंने अभी यही वाले trick अपलाई की है sac theta plus cos theta is equal to अगर 2 हो देन हमें sac की power अगर n theta plus cos की power n theta भी 2 हो जाएगा तो यहां से भी अगर हम sac की power has 16 theta plus cos की power has 16 theta भी हमारा यहां पे 2 हो जाएगा दिख रहे हैं कितना आसान बिल्कुल भी solve नहीं करना है directly आपका question हो जाएगा इस type के question बहुत सारी question आते हैं प्यारी बच्चो तो इनके लिए आप पढ़िएगा बार बार practice कीज़ेगा बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगे ठीक है